हाई फेंड्स, कौन कहता है कि हिंदोस्तान का सिस्टम नहीं बदल सकता? जब भी इस सिस्टम को बदलने की बात आई, तो पॉलिटीशन्स और बिरोक्रेट्स ने ये कहकर चुपकर आ दिया कि सिस्टम कोई चंद दिनों में थोड़ी बदला जा सकता है, सालों लग जाते हैं सिस्टम को बदलने में लेकिन सही माइनों में देखा जाए तो वो ये सिस्टम बदलना ही नहीं चाते, खोड तो उनकी नियत में है एक शक्स, आईजीपी बसंतरत, अकेले उन्होंने एक हफ़ते में जम्मू की ट्राफिक का निजाम बदल दिया क्या वो सिस्टम से बाहर थे? नहीं मैं दिल से मुबारक बात देना चाती हूँ बसंतरत जी को और चाती हूँ ऐसे कई आफिसर्स हमारी अड्मिनिस्ट्रेशन में हूँ क्योंकि अगर इस तरह के आफिसर्स होंगे तो हमारे हिंदोस्तान का सालों में नहीं, चन्द दिनों में नक्षा बदल जाएगा बसंतरत जैसे केरेक्टर हमने आज तक सिर्फ फिल्मों में ही देखे हैं असल जिन्दगी में ऐसे किरदार देखने को मिलते ही नहीं है रच साहब जैसे केरेक्टर जब कोई आन स्क्रीन प्ले करता है जैसे सलमान खान या अजे देवगन तो हम लोग उनको अपना आइडियल मानते हैं उन्हें फॉलो करना शुरू कर देते हैं लेकिन असल माइनों में अगर हमें किसी को फॉलो करना चाहिए तो वो रच साहब है क्यूंके वो परदे के पीछे के आदाकार नहीं है वो रेल हीरो है इसलिए आप उन्हें किसी सिंगम या किसी भी दबंग से कंपेर मत कीजिए क्यूंके बसंतरत खुद एक नाम है रच साहब काफी ऐसे पॉलिटिशन्स और बिरोक्रेट्स हैं जिनको आपके काम करने के तरीके से प्रॉब्लम है और वो ये पबलीकली बता भी चुके हैं क्यूंके वो जानते हैं जिस तरह से आप काम कर रहे हैं उससे बदलाव आएगा और अगर बदलाव आया तो उन्हें कौन पूछेगा लेकिन जिस इमानदारी और बेख़फ तरीके से आप अपना काम कर रहे हैं आप इसी तरह अपना काम करते रहे हैं जम्मू का हर बज़र्ग हर यूद और हर गरीब की दूआ आपके साथ है क्यूंके पहली बार हमने भी बदलाव देखा आखिर में एक शेर आपकी नजर जमाना भर मुखालिफ है फलक भी है अदू तेरा बिगरता कुछ नहीं तेरा निगे बाद जब वो है तेरा God bless you Thank you so much